हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग बेटा? Are you studying? Are you enjoying? Are you taking care of yourself? Yes, of course you do. मुझे पता है मेरे हर एक बच्चे ये सारी चीज कर रहे हैं। बहुत दिनों से मैं ये कमेंट देख रहा हूं बेटा कि आप लोगों को MHT-CET के अलावा भी बहुत कुछ जगह दिक्कतें जा रही है और वो दिक्कतें आपको ना रहे, इसलिए मैं आज के सामने आज लेके आया हूं ये सेशन जिसका नाम है बेटा हाउ, व्हेन एंड वेयर, कब, कैसे और कहां। इसके जो भी टॉपिक्स है वो हम अंदर देखने ही वाले हैं, लेकिन उसके पहले I am Sushant, your physics teacher. I welcome you all this India's most powerful educational platform and that is PhysicsWallah. चलो बेटा तो देखते हैं आज हम क्या-क्या देखने वाले हैं। आज सबसे पहले हम ये देखेंगे कि कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में क्या-क्या चीजें हैं जो बच्चों को बहुत ज्यादा हॉन्ट कर रही है, उनको बहुत ज्यादा परेशान कर रही है। साथ में ही हम देखेंगे नॉन क्रीमीलेयर के बारे में। उसके बाद EWS, that is economically weaker section का जो सर्टिफिकेट होता है उसके बारे में भी देखेंगे हम, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बारे में भी देखेंगे हम, और कास्ट वैलिडिटी, ये भी चीज आज हम कवर करने वाले हैं बेटा कि ये सारी चीजें जो है आपको आपके आने वाले MHT-CET के एग्जाम के बाद काम में आने वाली है। खैर उसका रजिस्ट्रेशन करते वक्त भी काम में आने वाली है, लेकिन कुछ चीजें जो है वो फंडामेंटली आपके दिमाग में क्लियर रहने को ना, ठीक है। चलो तो पहला देखेंगे कास्ट सर्टिफिकेट। बेटा कास्ट सर्टिफिकेट में यह चीज होती है कि कास्ट सर्टिफिकेट दो जगह बन सकती है, पहला सेंटर पे बन सकती है और दूसरा स्टेट में, क्योंकि कुछ कुछ कास्ट ऐसी है जो सेंटर में ओपन आती है यानी ओपन कैटेगरी में जाती है, लेकिन स्टेट में वो ओपन कैटेगरी में नहीं ओबीसी में जाती है। तो हमको ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है बेटा वो हमको लेनी है स्टेट गवर्नमेंट से, हमको सेंट्रल गवर्नमेंट से लेनी नहीं है। कास्ट सर्टिफिकेट के लिए आपको अपने फादर की कास्ट या फिर आपको अपने फादर की जो टीसी होती है वो रहनी जरूरी है, और अगर मान लो ग्रैंड फादर की अगर हो तो that is well and good, यानी फादर के साइड से है ना, यानी पप्पा के साइड से जितने भी डॉक्यूमेंट्स है वो लगेंगे, मम्मी के साइड से डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेंगे बेटा, ठीक है। ये सारी चीजें लेके आपको जाना पड़ता है तहसील ऑफिस में और वहां से हमको ये कास्ट सर्टिफिकेट निकालनी पड़ती है जो कि लगभग 30 दिनों में निकल जाती है। लेकिन इसके लिए और भी बहुत कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं जो आपको जोड़ने पड़ेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको आपकी टीसी लगेगी, है ना, टेंथ का टीसी लगेगा आपको, उसके बाद फादर का टीसी लगेगा आपको, आपको फिर रहवासी दाखला बोलते हैं ना, कि आप जहां पर रहते हो वहां आप रह रहे हो उसका दाखला आपको लगेगा, राइट। स्पेशली आप महाराष्ट्र में हो तो महाराष्ट्र का सर्टिफिकेट लगेगा वहां पे, ये कोई लेके नहीं आएंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपके एरिया में, आपके वार्ड में कोई भी नगर सेवक है तो उससे भी आपको रहवासी दाखला मिल सकता है, या फिर पुलिस पाटिल से भी आपको रहवासी दाखला मिल सकता है। ये सारी चीजें लेके आपको तहसील ऑफिस में जानी पड़ती है, आपको केस बनाना पड़ता है, आपको टोकन मिलता है, और कुछ दिनों के बाद आपको उसका सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो बेटा caste certificate is the important thing for get what the benefit of the reservation. Reservation आपको मिलना चाहिए, इसलिए कास्ट सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है और कास्ट सर्टिफिकेट के बाद ही आपको कास्ट वैलिडिटी भी मिलती है, जो क्या है मैं आपको सामने बताने वाला हूं। तो मुझे ऐसा लगता है बेटा कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में आप यहां पे क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। फाइन, चलो उसके बाद हम चलेंगे बेटा नॉन क्रीमी लेयर पे। ठीक है बेटा, अब कैसे होता है ना, जो भी ओबीसी कैंडिडेट्स होते हैं, है ना, ये, अ, नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए होता है कि ऐसे कैंडिडेट्स जो ओबीसी से बिलोंग करते हैं लेकिन उनका फैमिली इनकम आठ लाख से ज्यादा होगा एनुअल, उनके लिए ये सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। और अगर ये सर्टिफिकेट आपको नहीं मिलता है तो आपको रिजर्वेशन का जो भी, अ, एडवांटेज है वो लेने में आपको दिक्कत जाएगी बेटा। तो ये नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकाले कैसे? इसके लिए सबसे पहले ये करना पड़ता है बेटा, आपको आपके फैमिली का इनकम दिखाना पड़ता है, पर्टिकुलरली आपके फादर का। ठीक है, तो फादर का इनकम सर्टिफिकेट हम बनाएंगे उनके ऑफिस से, वो इनकम सर्टिफिकेट लेके हम जाएंगे तलाटी ऑफिस में, वहां से आपको इनकम सर्टिफिकेट उनके तरफ से मिलता है। तलाटी ऑफिस से वही सर्टिफिकेट लेके आप जाओगे तहसील ऑफिस में, जहां पे आपको तहसील ऑफिस का इनकम सर्टिफिकेट बना के मिलता है। वो सर्टिफिकेट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट ये जोड़ के आपको फाइनली मिलता है नॉन क्रीमी लेयर। ठीक है बेटा, तो इसको बनाना जरूरी है, इसको आप हमेशा साथ में रखिए ताकि आने वाले कहीं पे भी आपको रिजर्वेशन का जो भी बेनिफिट मिले वो आपको मिल सके बेटा। फाइन, नेक्स्ट उसके बाद चलेंगे हम इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का जो भी आपको सर्टिफिकेट मिलता है बेटा, ये उन लोगों के लिए होता है जिनका फैमिली इनकम बहुत कम है, जो कास्ट में नहीं आते, यानी कास्ट रिजर्वेशन में नहीं आते, तो ये एक यू नो इकोनॉमिकल रिजर्वेशन में आते हैं कि उनका जो भी, आ, ये है, उसे क्या बोलते हैं, इनकम है वो बहुत ही कम है, so that they need some kind of reservation, either they belong to open category, whether they belong to open category और नॉट, दैट डजंट मैटर, लेकिन ईडब्ल्यूएस आपको होना चाहिए, बराबर है। यानी यू नो ये तो ओपन कैटेगरी के लिए ही बोलेंगे हम, क्योंकि बाकी की कैटेगरी के लिए तो आपके पास नॉन क्रीमी लेयर और कास्ट सर्टिफिकेट तो होती है, तो स्पेसिफिकली इसका जो भी एडवांटेज है बेटा वो लेते हैं ओपन कैटेगरी के बच्चे। फाइन, तो बेटा इसका भी हमको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप नॉन क्रीमी लेयर से या फिर ईडब्ल्यूएस से अगर किसी भी, अ, कॉलेज में एडमिशन लेते हो, उसका बेनिफिट लेना चाहते हो, तो आपका मैक्सिमम फीस कम हो जाएगा। Maximum fees in the sense आपका अगर मान लो वन लाख फी है किसी कॉलेज का, तो आपको देना पड़ेगा हार्डली टेन थाउजेंड रुपीज। तो ये एडवांटेज होता है अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट हो या फिर ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हो बेटा। तो इसके बारे में भी आपने सोचना चाहिए, अगर नहीं निकाला हो तो आप निकाल सकते हो। Procedure will be same for the non creamy layer certificate जो मैंने अभी अभी बताया है। नेक्स्ट चलेंगे, डोमिसाइल, यस बेटा, ये चीज आपको इसलिए जरूरी होती है, जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है ये इस चीज के लिए जरूरी होती है कि कुछ कॉलेजेस, कुछ नहीं, महाराष्ट्र के बहुत से कॉलेजेस में ऐसा क्राइटेरिया होता है कि उनको एडमिशन, उनमें अगर एडमिशन लेना है तो महाराष्ट्र से ही वो बंदा बिलोंग होना चाहिए, वो स्टूडेंट बिलोंग होना चाहिए। अगर मान लो अदर स्टेट के बंदे या फिर स्टूडेंट्स आके वहां पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनका कुछ कोटा होता है, बाकी सारी सीट्स ये महाराष्ट्र स्टूडेंट्स की होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो अगर हम महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं तो महाराष्ट्र के कॉलेज में हमको 85% सीट्स पे हमको हक रहता है। लेकिन अगर मान लो कोई दूसरे स्टेट का स्टूडेंट है और वहां महाराष्ट्र में आके अगर एडमिशन लेना चाहता है तो ऑल ओवर इंडिया में जितने भी स्टेट है सभी मिला के उनको 15% का रिजर्वेशन मिलता है, राइट। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना ये अपने आप में एक वो रिजर्वेशन है कि आप ऑल ओवर इंडिया में महाराष्ट्र में आपको रिजर्वेशन है, and that is you know and that is what, that is for your coming the seats and the coming your admission. I I hope that is clear. Fine, चलो, सो दैट इज डोमिसाइल। अच्छा सर निकालना कैसे है? सर ये ऐसे निकालेंगे हम कि हम क्या करेंगे, हम हमारा पिछले 10 साल का महाराष्ट्र में रहने का प्रूफ देंगे। सर अभी ये कैसे देंगे? तो चाहे हमारे नाम पे कोई जमीन हो, हमारे बोले तो हमारे पेरेंट्स के नाम पे कोई जमीन हो, हमारे दादा के नाम पे जमीन हो, हमारे हमारे फिर you know कोई अगर मान लो ऐसा कोई प्रूफ हो जिससे ये होता है कि ये क्लियर होता है कि आप महाराष्ट्र में पिछले 10 या उससे ज्यादा साल से बिलोंग कर रहे हो, तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट मिल जाएगा। सेम आपको ये मिलेगा तहसील ऑफिस से। तलाटी ऑफिस से बेटा डोमिसाइल नहीं मिलता, ये तहसील ऑफिस से ही मिलेगा। तहसील ऑफिस में भी एसडीओ ऑफिस करके होता है बेटा सामने, और उसमें मिलता है आपको ये domicile certificate. Fine. Caste non creamy layer भी आपको आजकल एसडीओ से ही मिलता है, सब डिविजनल ऑफिस से, जहां पे रिस्पेक्टेड कलेक्टर साहब बैठते हैं और उन्हीं के सिग्नेचर से हमको ये सारी चीजें मिल जाती है। कास्ट वैलिडिटी, बेटा ये चीज होती है कि आपने एक बार कास्ट निकाल लिया तो उसको वैलिडेट कौन करेगा, है ना? किसको समझ में आएगा कि हाँ बेटा इन्होंने जो भी कास्ट सर्टिफिकेट दिया है वो वैलिड है या नहीं है। इसके कास्ट वैलिडिटी कंसेप्ट, एक कास्ट वैलिडिटी करके एक सर्टिफिकेट आता है जो यूजुअली आप अगर ट्वेल्थ में साइंस बैकग्राउंड से हो तो आपको वो स्कूल से ही बना के मिल जाता है। और अगर मान लो आपने ये नहीं किया है तो जब कभी भी आप जॉब पे लगोगे, गवर्नमेंट जॉब की बात कर रहे हैं बेटा, तो वहां पे आपको ये वैलिडिटी सर्टिफिकेट देना जरूरी होता है। अदरवाइज आपकी कास्ट जो है बेटा वो कंसिडर नहीं की जाती, वो ये कंसिडर की जाती है कि कास्ट तो निकली है लेकिन वो वैलिड है या नहीं, इस पे डाउट है। फाइन। सो कैसा लगा आपको सेशन, आप ये मुझे कमेंट में बताना, और कुछ अगर आपकी क्वेरीज है तो मुझे वो भी कमेंट में बताना। मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही लेके आऊंगा। That's all for today, thank you so much.